नमस्कार, प्रणाम, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात। कैसे हैं दोस्तों आप लोग? सच में यार पवन सिंह ने गर्दा उड़ा दिया। खेसारी लाल यादव का गाना का व्यूज अभी जाके देख लीजिए और पवन सिंह के गाने का व्यूज देख लीजिए। दो दिन हुआ है खेसारी लाल यादव के गाने का और अभी 24 घंटा भी पवन सिंह के गाने का नहीं हुआ है, लेकिन बहुत ज्यादा भैया व्यूज है पवन सिंह के गाने पर, तुझे ना देखूं तो चैन मुझे आता नहीं। और कल ये गाना जो है खेसारी लाल यादव के नीचे था, लेकिन खेसारी लाल यादव का जो गाना है बिहार में हुई, वो गाना भी नीचे, और तुझे ना देखूं तो चैन मुझे आता नहीं, ये गाना भैया ऊपर में है, ट्रेंड में ट्रेंड कर रहा है और मेन ट्रेंडिंग पेज में ट्रेंड कर रहा है। और पवन सिंह नहीं, खेसारी लाल यादव नहीं, भोजपुरी भाषा ट्रेंड कर रहा है। जी हाँ, लोगों को भी पता चले ना कि लोग बोलते हैं भोजपुरी में अश्लील है, अश्लील है, अश्लील है, लेकिन देखिए साफ सुथरा गाना ट्रेंडिंग में ट्रेंड कर रहा है कि नहीं, गाने पे व्यूज गया कि नहीं। आपको बता दें एगो बात, पवन सिंह का जब गाना सुने ना तो पवन सिंह जी और कल्पना पटवारी जी दोनों ने गाया है तुझे ना देखे तो चैन मुझे आता नहीं। तो पवन सिंह भैया बेस्ट तो गाते ही हैं, लेकिन इस गाने में मुझे बेस्ट लगा भैया कल्पना जी का आवाज। पवन सिंह से भी कई गुना अच्छा लगा मुझे कल्पना पटवारी जी का आवाज। और सच में भैया पवन सिंह को भी ये बात लगता होगा। और जब गाना देखिए पवन सिंह तो भैया गाते हैं अच्छा, नो डाउट, लेकिन बोलिएगा कि पूरा भोजपुरी इंडस्ट्री में सिर्फ पवन सिंह ही इकलौता है तो भैया ये बात हम नहीं मानेंगे। बोलिए जेंट्स सिंगर में इकलौता है पवन सिंह, जी हाँ। और कल्पना पटवारी जी का भैया आवाज इस गाने में मुझे सबसे बेस्ट लगा, बेहतरीन लगा। लेडीज सिंगर में सबसे बेस्ट यदि भोजपुरी इंडस्ट्री में कोई गाती है तो वह है कल्पना जी। भले शिल्पी राज, अंतरा सिंह, प्रियंका का गाना बजे, जो भी है नहीं है उससे अलग बात है, लेकिन कल्पना जी का भैया आवाज में एकदम जबरदस्त है, जादू है। कल्पना जी का भैया आवाज, पवन सिंह का जो आवाज तनी फीका पड़ गया भैया कल्पना जी की आवाज के सामने। खैर गाना जबरदस्त है, बेस्ट है, पवन सिंह भी अच्छा गाते हैं, कल्पना जी भी अच्छी गाते हैं, लेकिन जबरदस्त हमको भैया इस गाने में कल्पना जी का आवाज लगा। खैर दोनों सॉन्ग है, जेंट्स का भी सॉन्ग है, लेडीज का, दोनों मतलब बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड का सॉन्ग है, तो भैया दोनों का वॉइस चाहिए। लेकिन आपका राय क्या है भैया, आपका आवाज सबसे बेस्ट किसका लगा, कल्पना जी का या पवन सिंह जी का? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। और इस वीडियो को भैया दिल पे मत ले लीजिएगा कि अभी मत कमेंट बॉक्स में कमेंट करने बताइए बताइएगा कि ना पवन सिंह सुर का बादशाह है। अरे पवन सिंह सुर का बादशाह है, हम भी मानते हैं, ये बात कमेंट में बताने का जरूरत आप लोगों को नहीं है, समझे ना। और पवन सिंह जी का बेस्ट गाते हैं, लेकिन इस गाने में थोड़ा मुझे कल्पना जी का अच्छा लगा आवाज।